Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जानते हैं फिजिक्स चल रहा है और फिजिक्स में जो आज टॉपिक पढ़ने वाले हैं हम लोग वह है आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या है। आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत क्या है, what is modern electron theory. Modern electron theory क्या है इसको हम लोग समझने का प्रयास करेंगे और बेहद छोटा क्वेश्चन है, आइए इसको देखते हैं क्या है। देखिए, आधुनिक तो आप जानते हैं जो नवीनतम नवीनतम है, जो न्यू है उसको आधुनिक कहते हैं। इलेक्ट्रॉन थ्योरी के बारे में बहुत सारे वैज्ञानिकों ने बहुत सारा मत दिया, लेकिन बहुत सारे मत होने के कारण सब मत भिन्न भिन्न थे, इसलिए उनको जो है एक आप समझ सकते हैं कि उस रूप में नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि जब तक कि सबका मत सर्वमत एक ना हो जाए, अलग अलग मत है तो सबकी अलग अलग अपना अपना ढफली अपना अपना राग है, लेकिन एक सिद्धांत जो होनी चाहिए जो सब सर्वमान्य हो, सबके द्वारा माना गया हो, वह सिद्धांत जो है वह हो गया आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत, जिस पर कि सभी वैज्ञानिक सहमत हुए और इस पर बहुत सारे वैज्ञानिकों का अलग अलग मत हुआ और लास्ट में एक मत पर सहमत हुई है ना, सहमत हुए और उस मत को कहते हैं आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत या मॉडर्न इलेक्ट्रॉन थ्योरी। तो चलिए इसको समझते हैं क्या हुआ। सबसे पहले नील बोर्स है ना, नील्स बोर, रदरफोर्ड, थॉमसन आदि वैज्ञानिकों के कारण हुआ। क्या कहा कि इस सिद्धांत का विकास, यह जो आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत है, इस सिद्धांत का विकास थॉमसन, रदरफोर्ड, नील्स बोर आदि वैज्ञानिकों के कारण हुआ। सबका अलग अलग मत होने के कारण हुआ। इस सिद्धांत के अनुसार जब दो वस्तुएं आपस में रगड़ी जाती है, दो वस्तुओं को जब आपस में फ्रिक्शन कराते हैं, दो वस्तुओं को जब आपस में रगड़ते हैं, जैसे मान लीजिए ये मार्कर है और ये टी शर्ट पर जब हम इसको रगड़ते हैं, दो वस्तुओं को आपस में जब रगड़ी जाती है तो उसमें से एक वस्तु में परमाणुओं की बाहरी कक्षा से भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन निकलकर दूसरी वस्तु के परमाणुओं में चले जाता है। देखिए मित्र, इस बात को समझिए, दुनिया में जो भी वस्तु आंख के सामने दिखती है उस सब का जो कंस्ट्रक्शन है, उसका जो निर्माण हुआ है, उसमें यह बात जो है प्रूव किया हुआ है, यह बात प्रमाणित है कि उसके बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा लगाते रहते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे सामने में यह मार्कर है, इसकी भी जो इसका जो संरचना है, जो इसका न्यूक्लियस है, उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चारों ओर कक्षा में चक्कर लगाते हैं। जैसे मान लीजिए अब आपके मन में ये होता होगा ये चक्कर लगाते हैं कैसे, तो इन चीज़ों का प्रूफ है, ये ऐसे ही नहीं कहा गया है। जैसे मान लीजिए कहा जाता है कि जब आप अगरबत्ती को जलाते हैं तो उससे जो धुआं निकलता है वो ऊपर की ओर उड़ता है, क्यों? इसमें कहा जाता है कि उसके भी चारों ओर उसके नाभिक में इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता है, जब उसको आप जलाते हैं तो वो धीरे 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 ऊपर की ओर उड़ना धुआं स्टार्ट हो जाता है। यह भी एक रीजन बताई जाती है। तो ऐसे ही दुनिया में जितनी भी वस्तुएं हैं, जड़ हो या जो भी वस्तुएं हो, उसके बाह्यतम कक्षा में, उसके जो आप समझ सकते हैं न्यूक्लियर है, उसके एटम की जो न्यूक्लियर है, जो नाभिक है, उसके बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर हमेशा लगाती रहती है। जो भी वस्तुएं आपको दिख रही है उसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर उसके बाह्यतम कक्षा में लगा रही है। तो उसी तरह जब एक वस्तु को दूसरे वस्तु में रगड़ते हैं तो इस इसमें भी, इसकी भी बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है और इसमें भी लगा रहा है। जब दोनों को हम आपस में रगड़ देते हैं, घिस देते हैं, फ्रैक्शन करते हैं आपस में, तब क्या होता है, इसके न्यूक्लियस का जो इलेक्ट्रॉन है वह निकल करके इसके न्यूक्लियस में इन कर जाता है। यहां से निकल करके इसमें इन करता है और जिससे निकलता है उसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज मानते हैं और जिसमें इन करता है उसको हम लोग निगेटिव चार्ज मानते हैं, है ना, ऐसा माना जाता है। तो वही कहा कि उनमें से एक वस्तु के परमाणुओं की बाहरी कक्षा से भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन, भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन का अर्थ है उसके बाह्यतम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। आप जो परमाणु मॉडल जो पढ़े हैं, जो एटॉमिक मॉडल पढ़े हैं, उसके अनुसार ही यहाँ कहा जा रहा है। परमाणुओं की बाहरी कक्षा से भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन निकलकर दूसरी वस्तु के परमाणुओं में चले जाते हैं। जब हम इसको इसमें रगड़ रहे हैं तो इससे निकल करके इसमें इन हो जा रहा है, चले जा रहा है। इससे पहली वस्तु, पहली वस्तु हम एक, जिसको भी हम पहली वस्तु मान लें, पहली वस्तु के परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन की कमी। अब इससे जब रगड़े हैं, देखिए इसको जब इसमें रगड़े हैं तो इसमें ये पहली वस्तु हुआ, ये दूसरी वस्तु हुई, इससे इलेक्ट्रॉन निकल करके दूसरे में इन कर गई। जैसे इसको हमने इस पर रगड़ दिया, ये मान लीजिए रेशम की शर्ट है, ये टी शर्ट है, इसके ऊपर जब हमने इसको रगड़ा, ये कांच का है, मान लीजिए ये कांच का है, तो इससे जब हम इसमें रगड़ेंगे तो क्या होगा, इससे इलेक्ट्रॉन, इसके जो बाह्यतम कक्षा में भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन है, गति करता हुआ इलेक्ट्रॉन है, वह निकलेगा और इसके इसमें क्या होगा, इसके इसके न्यूक्लियस में समा जाएगा। तो अब जो ये जो रॉड है इस पर कौन सा आएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इसमें निगेटिव चार्ज आएगा। जो देता है वो पॉजिटिव और जो लेता है वह निगेटिव, यह आप जानते ही हैं। तो इससे पहली वस्तु के परमाणु में इलेक्ट्रॉन की कमी तथा दूसरी वस्तु के परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है। अब जिससे दिया गया उसका तो निकल करके इसमें आ गया, तो इस पे क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन की कमी, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, इसका मतलब पॉजिटिव देना है, और इलेक्ट्रॉन की जहां वृद्धि हुई वहां निगेटिव देना है। जो देता है वो पॉजिटिव और जो लेता है वो निगेटिव, तो ये ध्यान रखना है। तो दूसरी वस्तु के परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है, अतः पहली वस्तु धन आवेशित पॉजिटिवली चार्ज चार्ज एवं दूसरी वस्तु ऋण आवेशित निगेटिवली चार्ज हो जाती है। जिससे निकलता है उसमें पॉजिटिव और जिसमें इन करता है उसमें निगेटिव। अब देखिए यहां पर अब यह बात तो साफ हो गई, जब दो वस्तु को रगड़ते हैं तो उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है, किसमें पॉजिटिव किसमें निगेटिव आप भूल जाइए, लेकिन पहले यह बात समझिए कि उसके बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉन एक से निकल करके दूसरे में इन कर जाता है। अब देखिए यहाँ पर कागज है, यह फिगर जो है जैसा अभी बना है मित्र, ये हम कागज बनाए हैं और ये जो है कांच का रॉड है, कांच की छड़ें हैं, इसको आप कागज भी मान सकते हैं, रेशम का कपड़ा भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके ऊपर जब कांच रॉड को घसा जाता है, जब हम इसको पकड़ करके इस पे घिस देंगे, इस कागज पर घिसेंगे तो कागज में क्या होगा, निगेटिव चार्ज होगा, और रॉड में क्या होगा, इसके कांच के रॉड में पॉजिटिव चार्ज होगा। क्योंकि क्या हुआ, कांच के बाह्यतम कक्षा में जो भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन था, जो चक्कर लगाता हुआ इलेक्ट्रॉन था, वह निकला और निकल करके किसमें चला गया, कागज के बाह्यतम कक्षा में वह, या कागज के न्यूक्लियर में शामिल हो गया, कागज के परमाणु में इन कर गया। मतलब कि जब कांच को कागज पर रगड़े तो कागज का तो कांच का भ्रमणशील इलेक्ट्रॉन जो बाह्यतम कक्षा में था वह निकला और कागज में इन कर गया। अब कागज में इन कर गया, कागज में क्या हो गया, निगेटिव चार्ज, और रॉड में क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज। तो ये पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज जिससे निकलता है उसमें पॉजिटिव और जिसमें इन करता है उसमें निगेटिव। जैसे मान लीजिए एक उदाहरण के लिए आप नमक का फॉर्मूला होता है NaCl। देखिए जैसे सोडियम है, Na प्लस और Cl माइनस, ये बन जाता है NaCl। आप देखिए यहाँ Na प्लस का अर्थ है सोडियम जो है एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर चुका है और Cl माइनस का जो है यह एक इलेक्ट्रॉन ले रहा। तो ये दोनों चीज N, ये जो प्लस और माइनस है मिलकर के क्या बना दिया, NaCl। तो इसी तरह जो है यहाँ पर भी चार्ज का ही ये हो रहा है कि कांच, कांच के छर, जो कांच का रॉड है इस पर पॉजिटिव और जो कागज है इस पर निगेटिव चार्ज। तो यह हो गया मूल रूप से आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। इसको जो है सभी वैज्ञानिकों ने सर्वमत से एक्सेप्ट किया कि हाँ इसमें जो है इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है और जो देता है उस पर पॉजिटिव, जो लेता है उस पर निगेटिव। इस तरह से आप मान लीजिए HCl ही है, H पॉजिटिव और Cl माइनस, ये क्या बन जाता है HCl। तो यह जो है इस तरह से पॉजिटिव पॉजिटिव। जैसे मान लीजिए H प्लस का आशय आप क्या समझ, जैसे मान लीजिए हम पोटासियम नाइट्रेट की बात करें, KNO3 है ना, पोटासियम नाइट्रेट, तो K पर पॉजिटिव चार्ज, NO3 पर निगेटिव चार्ज। KNO3 यह यह जो पोटासियम नाइट्रेट है, है ना, इसमें भी आप जानते हैं जैसे K पॉजिटिव है, इसका अर्थ क्या है, इसने इलेक्ट्रॉन दिया है, और NO3 नेगेटिव का मतलब क्या है, इसने इलेक्ट्रॉन लिया है और ये मिल करके क्या बना दिया, KNO3 अर्थात पोटासियम नाइट्रेट। अब मान लीजिए इस तरह से बहुत सारा उदाहरण है, जैसे मान लीजिए ये हो जाएगा पोटासियम हाइड्रोक्साइड KOH है ना, K प्लस और OH माइनस, तो यही वाला कहानी यहाँ भी है, OH माइनस, ये दोनों जो है आपस में इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेते हैं और ये क्या हो गया KOH पोटासियम हाइड्रोक्साइड। तो इस तरह करके जो है इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है और इसको क्या कहा गया, आधुनिक सिद्धांत, है ना, आधुनिक सिद्धांत अर्थात आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। इस, इसको जो है सबने माना कि यही बात सत्य है और जो है इस पर इसको कहा गया आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।